Welcome back to my channel psychotuber. तो आज हम बात करने वाले हैं पियाजेस की थ्योरी के बारे में, जो हमने लास्ट लेक्चर में उसकी एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन की थी। ओके, तो वो मैं आपको आई बटन पर लिंक कर दूंगी। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप पहले वो वीडियो देखें, जिससे हमें पता लगेगा कि कॉग्निटिव थ्योरी ऑफ डेवलपमेंट का मेन मोटिव क्या था जो jean piaget ने हमें दी थी। ओके, तो हमने सबसे पहले बात की थी, थी पियाजेस थ्योरी के हमने कौन से स्टेजेस हैं और कौन से कॉग्निटिव प्रोसेसेस हैं। तो बेसिकली आज हम कॉग्निटिव प्रोसेसेस के बारे में बात करने वाले हैं, क्योंकि वो कॉग्निटिव प्रोसेसेस जो हैं बेसिकली वो ही उसकी थ्योरी का मेन पार्ट है जिससे कि थ्योरी बिल्ड होती है। ओके, तो सबसे पहले हमने बात करनी है schemas, assimilation, accomodation and equilibration की। ओके, तो these are the basic cognitive processes. तो पियाजे ने फोर कॉग्निटिव कॉन्सेप्ट्स की बात की थी जो कि Cognitive Development को एक्सप्लेन करते हैं, that is schema, assimilation, accomodation and equilibration. तो schema सबसे पहले क्या होता है? ओके, तो जैसे कि आप इस एक पिक्चर में देख पा रहे होंगे, तो पियाजे ने schema को कैसे डिफाइन किया है। जैसे कि एक बच्चा है, एक children है, उसका कैट से रिलेटेड कोई schema हो सकता है। schema हमारी एक knowledge होती है जो भी हम उस पर्टिकुलर चीज़ के बारे में क्रिएट करते हैं। ओके, इन सिंपल वर्ड्स। तो बेसिकली अगर बच्चे ने कैट के बारे में कोई schema प्रिपेयर करना है तो अपने लर्निंग एक्सपीरियंसेस के थ्रू वो उसको कुछ पार्ट्स में डिवाइड करेगा। जैसे कि अगर उसको कैट को डिस्क्राइब करना है, that is cat has four legs, two ears, two eyes, one tail and उसकी फर होती है। तो इसके बेस पे वो उसको डिस्क्राइब कर सकता है। ओके, तो यही उसका बेस होगा एक schema को क्रिएट करने का, जो हम अभी इसमें और एक्सप्लेन करेंगे और अच्छे से समझ पाएंगे। schema को पियाजे ने एक्सप्लेन किया है, it refers to as the cognitive structure by which individuals intellectually adapt to and organize the environment. तो इसका मतलब क्या हुआ कि ऐसे कॉग्निटिव स्ट्रक्चर को उसने schema बोला है जो कि इंडिविजुअल्स यूज़ करते हैं किस लिए, इंटेलेक्चुअली अडेप्ट करने के लिए और ऑर्गेनाइज करने के लिए अपने इन्वायरमेंट को। ओके, अगर हमें किसी चीज़ के बारे में knowledge होगी तभी हम उसे इन, क्या कर पाएंगे, ऑर्गेनाइज कर पाएंगे, उस चीज़ को अडेप्ट कर पाएंगे। वरना हमें कोई एक न्यू चीज़ दिखेगी तो हमें लगेगा कि ये चीज़ तो मैंने कभी देखी नहीं, ये हमारे schema में फिट नहीं होती, तो उसके लिए हमें न्यू schema बनाना पड़ेगा। ओके, तो हम यहाँ पर अगर बच्चे की बात कर रहे हैं तो उसके लिए हर चीज़ एक न्यू एक्सपीरियंस ही है, तो उसके लिए उसको हर चीज़ का एक न्यू schema बनाना पड़ता है।
ओके, तो पियाजे ने जो पोस्टुलेट किया है that mind has mental structures और schemas just as the body has physical structure. तो ऐसे ही जैसे हमारा फिजिकल स्ट्रक्चर होता है, डैट मीन्स हमारे लेग्स हैं, हैंड्स हैं, हेड है, उसी तरीके से हमारे मेंटल स्ट्रक्चर्स होते हैं जो हम कैसे बनाते हैं, हम अपने न्यू एक्सपीरियंस के थ्रू बनाते हैं। जब हम एनवायरनमेंट से अडेप्ट करने की कोशिश करते हैं तो वो एक्सपीरियंसेस हमें फ़ायदा देते हैं। Thus, just as the human body is organized into various structures such as stomach and kidney, which assist in going adaptation, okay, so too does the mind has structures or ways of organizing experiences. तो ऐसे ही हमारा माइंड भी क्या है, हमारे एक्सपीरियंसेस को ऑर्गेनाइज करता है जो हमें लेटर ऑन अडेप्टेशन में हेल्प करता है हमारे एक्सपीरियंसेस के थ्रू। तो स्कीमास के बाद जो सेकंड स्टेप है डैट इज assimilation. ओके, तो assimilation क्या है? This process of integrating new perceptual, motor और conceptual material experiences into existing schema is termed as assimilation. तो इसे हम एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। एग्जाम्पल के थ्रू आपको ईजिली समझ आ जाएगा और इसके बाद हम इसे एक्सप्लेन करते हैं। ओके, तो हमें अभी बात की थी कि हम जो children है एक schema क्रिएट करता है कैट के बारे में या डॉग के बारे में, तो उसको वो देख के समझता है। जैसे कि यहाँ पर हम एक पिक्चर में देख सकते हैं कि बच्चे ने क्या है, एक schema क्रिएट किया हुआ है एक डॉग का, जिसे वो डॉग बोल रहा है। ओके, तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये डॉग का उसने schema क्रिएट किया हुआ है। उसके बाद जब वो कैट को देखता है बच्चा, तो उसे भी वो डॉग की तरह प्रोनाउंस करता है कि that is a dog. But उसके फादर बताते हैं कि ये डॉग नहीं है, इसकी हाइट में भी कम ज़्यादा हो सकती है। ओके, इसके दो ईयर्स हैं, इनका schema सेम है, that is two ears, four legs, fur है दोनों में, टेल है, बट इनका स्ट्रक्चर जो है बिल्कुल डिफरेंट है। That is a dog, that is a cat. तो ये बच्चे को उसका फादर एक्सप्लेन कर रहा है। तो ये है उसके लिए एक न्यू knowledge है, तो दोनों एक जैसे ही, बट उनका फिजिकल स्ट्रक्चर सेम नहीं है और उनका जो मेन मोटिव है डैट इज़ वो एक डॉग है, डैट इज़ वो एक कैट है। ये डिफरेंस उसके फादर उसे एक्सप्लेन कर रहे हैं। तो ये knowledge जो है उसे अपने एग्जिस्टिंग schema में ऐड करनी होगी कि ये डॉग है, ये कैट है, ये डॉग का schema है, ये कैट का schema है। अब इन दोनों में डिफरेंस को उसे क्रिएट करना होगा, ये schema जो है उसे अपने माइंड में बैठाना होगा। तो उसे ही हम क्या बोलेंगे, assimilation बोलेंगे। डैट मीन्स हम एक न्यू knowledge को अपनी एग्जिस्टिंग knowledge में ऐड कर रहे हैं। ओके, हम यहाँ पर कोई न्यू knowledge नहीं क्रिएट कर रहे, बस एग्जिस्टिंग knowledge में हम उसको ऐड कर रहे हैं न्यू इन्फॉर्मेशन को। डैट इज कि डिफरेंस होता है, एनिमल देखने में सेम है बट वो एनिमल का नेम, उनके फीचर्स डिफरेंट हैं।
Okay, तो ये हम यहाँ पर अब इसकी एक्सप्लेनेशन को अच्छे से समझते हैं कि इसका क्या मतलब है। This process of integrating new perceptual, motor और कंसेप्चुअल मटेरियल और experiences into existing schema is termed as assimilation. Teachers often facilitate the students' use of assimilation by connecting the new material to the students' existing knowledge. तो children जो हैं अपनी न्यू knowledge को एग्जिस्टिंग knowledge को में न्यू knowledge को ऐड कर सके, टीचर्स का यही मोटिव होता है ताकि उनको लर्निंग जो है आसान हो सके। Thus often watching a nature movie, ठीक है, a child may discover new animals to add to existing group of animals she or he had already stored in his memory. Okay, तो ये उनको हेल्प करेगा ताकि वो इस assimilation प्रोसेस के थ्रू अपनी एग्जिस्टिंग knowledge में न्यू knowledge को ऐड करें ताकि उनको लेटर ऑन कोई परेशानी ना हो, वो अगर कोई न्यू एनिमल देखते हैं वो उसको ईजिली रिकॉग्नाइज कर पाएँ। नेक्स्ट is accomodation. तो accomodation क्या प्रोसेस है? When this process of assimilation is not possible because there are no schemata which to fit new data or characteristics of an available schema, a new schema will have to be developed. ठीक है, उसके न्यू फीचर्स होंगे, न्यू एक्सपीरियंसेस के लिए हमें कई बार पुराने हमारे बने हुए schema को हम एसिमिलेट नहीं कर पाते, उसमें एग्जिस्टिंग knowledge में हम न्यू एक्सपीरियंस को उसको ऐड नहीं कर पाते, तो हमें accomodation करनी पड़ती है, डैट इज़ एक न्यू schema क्रिएट करना पड़ता है। तो वो क्यों करेंगे, कैसे करेंगे, वो देख लेते हैं। ओके, जैसे कि अब वही children की एग्जाम्पल हम ले रहे हैं, तो यहाँ पर क्या है, accomodation है। ओके, वो बच्चे ने एक वही फोर लेग्ड एनिमल को देखा, उसके फोर लेग्स हैं, वन टेल है, टू ईयर्स हैं, वैसा ही एनिमल है, पर वो डॉग से बहुत ज़्यादा डिफरेंट है और कैट से भी बहुत ज़्यादा डिफरेंट है। तो अगर वो उसको देखता है, उसको भी कैट बोल रहा है, डैट मीन्स, या डॉग बोल रहा है, तो उसको उसके टीचर पेरेंट्स उसको बताएँगे that is a new schema, एक न्यू schema है जिसको अब हम अपनी एग्जिस्टिंग knowledge में ऐड नहीं कर पा रहे हैं। तो वो उनको बताएँगे कि ये बिल्कुल एक यूनिक एंड न्यू एक्सपीरियंस है और उसको एक न्यू schema क्रिएट करना पड़ेगा, डैट इज़ फॉर काउ। तो आपको assimilation, accomodation समझ आ गया होगा। अब इस इक्विलिब्रेशन, इक्विलिब्रेशन क्या है, एक बैलेंस बना के रखना। Okay, Piaget hypothesized that a self regulatory process called equilibration operated in all children and adults. This equilibration is a state of balance between, between assimilation and accomodation. तो accomodation हम कर रहे हैं, that means हम न्यू schema बना रहे हैं। Assimilation हम कर रहे हैं, डैट मीन्स हम एग्जिस्टिंग knowledge में एक न्यू knowledge ऐड कर रहे हैं। इन दोनों में बैलेंस बना के रखना ओके, बैलेंस बना के रखना, डैट इज इक्विलिब्रेशन। हम अब इक्विलिब्रेशन की बात भी करते हैं कि इक्वल हों दो चीज़ें, एक बैलेंस बना हो, उसको ही हम इक्विलिब्रेशन का पार्ट बोल सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर हम एक बिल्कुल सिंपल डायग्राम के थ्रू हम समझते हैं assimilation होती है, ठीक है, हम assimilation करते हैं, डैट मीन्स हम अपनी knowledge में कोई न्यू knowledge ऐड कर रहे हैं, तो इक्विलिब्रेशन हो जाएगी उसके साथ, जो भी न्यू सिचुएशन आएगी, ठीक है, तो डिसइक्विलिब्रेशन क्रिएट हो जाती है, पर उसको हमने सही करना है। ओके, तो accomodation हम कर लेंगे उसके साथ, अगर इजीली उसके लिए न्यू एक schema बना लेंगे तो ये एक बैलेंस बना रहेगा। न्यू न्यू सिचुएशन है तो हमने क्या करना है कि उसको अच्छे से एकोमोडेट कर लेना है। तो that is equilibration, that is the assimilation और accomodation में एक बैलेंस बना के रखना कि हमें उस knowledge में ऐड करना है या फिर एक न्यू schema क्रिएट करना है। ओके, अब हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे different stages of cognitive development. तो एक बार हम क्विक रिवीजन कर लेते हैं आज के हमें different types of cognitive processes. तो फर्स्ट चीज़ हमने बात करनी है schema के बारे में। ओके, तो schema क्या है, हम कोई भी एक हमारी knowledge को, उसको एक्सपीरियंस को, उसको याद करने के लिए एक schema क्रिएट करते हैं। That is for example cat के लिए एक schema क्रिएट करेंगे कि उसके फोर लेग्स हैं, टेल है, ईयर है। ओके, एक schema, न्यू schema क्रिएट हुआ है। assimilation करेंगे, हमारी जो schema बनाया हुआ है उसमें हम न्यू knowledge ऐड करेंगे। ओके, accomodation डैट मीन्स जो हमारी न्यू knowledge है, जो हमने assimilation की है, उसके बाद उसमें कोई अब न्यू चेंजेस नहीं हो सकते, हमें एक न्यू schema ही क्रिएट करना पड़ रहा है उस चीज़ को कंपैरिजन करने के बाद, तो हम उसे accomodation कहेंगे। तो इसको आप schema से कंपेयर मत कीजिए, schema तो बिल्कुल एक न्यू ही knowledge को क्रिएट करना है। assimilation के बाद अगर हमें लगता है कि वो उसमें ऐड नहीं हो पा रही तो हम accomodation करेंगे। तो इक्विलिब्रेशन क्या है, assimilation और जो हमारे बीच के दो जो पार्ट हैं उनमें एक बैलेंस बना के रखना। ओके, assimilation एंड accomodation में बैलेंस को हम बोलेंगे इक्विलिब्रेशन। ओके, इन दोनों के बैलेंस को ही हम ये बोलेंगे। ओके गाइज, होप करती हूँ कि आपको आज का लेसन अच्छा लगा होगा। अगर लेसन अच्छा लगा है तो please वीडियो को LIKE कीजिए, SUBSCRIBE करना मत भूलिएगा, बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए। और आप जो भी टॉपिक्स नेक्स्ट पढ़ना चाहते हैं please कमेंट सेक्शन में बताएं, मैं उसके लिए आपके लिए एक वीडियो ज़रूर बनाऊंगी। Okay guys, see you in next video, bye bye, take care.